जय हिंद दोस्तों, आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं भारत ज़्यादातर हथियार पिछले सात आठ साल से दूसरे देशों से खरीदता था। जय हिंद दोस्तों, आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं भारत अपनी ज़रूरत का ज़्यादातर हथियार दूसरे देशों से खरीदता है। हालांकि अब प्रेजेंट टाइम में नंबर कम हो रहा है, लेकिन अभी भी हम दूसरे देशों से बहुत सारे हथियार खरीदते हैं। Russia, फ्रांस, America, इजराइल, ये चार देश है जो ये लिस्ट में ऊपर आएंगे। लेकिन अब प्रेजेंट टाइम में भारत सरकार दूसरे देशों से हथियार खरीदना कम कर रहा है और एक तरीके से अब प्रेजेंट टाइम में भारत America और Russia को डिफेंस इक्विपमेंट खरीदने के मामले पर बड़ा झटका दिया है। तकरीबन छः सात Billion $ का डिफेंस डील Cancell हुआ है। उसमें फाइटर एयरक्राफ्ट से लेकर Missile, Helicopter और पी एट आई जैसे नावल एयरक्राफ्ट भी है। आपको मैं आज एक एक करके वो सारे हथियार की लिस्ट बताऊंगा और क्यों भारत ने उसे Cancell किया है वो भी आपको बताऊंगा। और ये जो डील Cancell हुए हैं उसमें ज़्यादा Russia को नुकसान हुआ है या फिर America को, और कितना नुकसान हुआ है वो भी आपको एक एक करके बताऊंगा। जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, अब मैं शुरू पहले Russia से कर रहा हूँ, फिर America के ऊपर आऊँगा। अगर पहले हथियार की बात करते हैं तो पहला नंबर मिग 29 का आ, आ रहा है कि मिग 29 का डील Cancell हो गया है। आप सबको पता होगा 2021 में ही खबर आया था, सॉरी 2020 में ही खबर आया था कि भारत 21 मिग 29 और 12 नया सुखोई थर्टी एम के आई को Russia से खरीद सकता है। हालांकि तब बहुत ज़्यादा सवाल उठा था कि भारत पुराने मिग 21 को क्यों खरीद रहा है, लेकिन बाद में बताया गया कि नहीं, इसका सिर्फ एयर फ्रेम ही पुराना है, बाकी जो पार्ट लगेंगे वो नया होंगे। तो और अभी प्रेजेंट टाइम में हमारे पास 60 के करीब मिग 29 है, तो और 21 आने के बाद ये नंबर और बढ़ जाएगा और भारत का जो एयरफोर्स का स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ कम हो रहा है वो थोड़ा आ, मतलब ये में रहेगा, कंट्रोल में रहेगा। लेकिन अब खबर आ रहा है कि नहीं, भारत अब मिग 29 की तरफ नहीं जाएगा। और आ, मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर भारत को सच में, हाँ हालांकि इंडियन एयरफोर्स को तो ज़रूरत है, लेकिन हम अब काफ़ी टाइम में हथियार खरीदते हैं डिप्लोमेसी एंगल पर, एंगल को देखकर। अगर कोई देश के साथ हमारा संबंध को ठीक करना है तो हम हथियार खरीदते हैं ताकि वो देश के साथ हमारा संबंध अच्छा हो जाए। मैंने आपको बताया था अगर भारत को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता तो ये डील कब का हो चुका होता। तब हम इसलिए लेते कि मतलब ये डील करने के अनाउंस इसलिए किए थे क्योंकि चीन तब लद्दाख में बहुत ज़्यादा विवाद बढ़ा रहा था और Russia को हमारे साइड में लाने के लिए उस टाइप का अनाउंसमेंट करने की ज़रूरत थी। अब बड़ा सवाल आ जाएगा, हालांकि वो पॉइंट को मैं आखिर में बताऊंगा। अब दूसरे नंबर पर आ जाता है कि जो Igla S manpads missile defence system है, short range, very very short range आप उसको कह सकते हो, ये भी तकरीबन एक Billion $ का डिफेंस डील है। और जो मिग 29 वाला था वो भी एक Billion $ के करीब था। इग्ला एस भारत तकरीबन 5000 Missile खरीदने वाला था, 258 सिंगल लॉन्चर और 258 मल्टी लॉन्चर भी ये डील में होने वाले थे। तकरीबन 6 साल 7 साल आप कह सकते हो ये डील पर बातचीत हुई, लेकिन आखिर में खबर ये आ रहा है कि ये डील भी Cancell होगा। अब भारत इग्ला एस के बदले डीआरडीओ का ही Missile सिस्टम को यूज करेगा, जो एक अच्छा न्यूज़ है, क्योंकि हम खुद अपने देश में अगर बना रहे हैं तो दूसरे देश से खरीद कर इस्तेमाल करने का कोई मतलब आप कह सकते हो आ, मतलब ठीक आ, नहीं होता है, क्योंकि अगर हम ऐसे ही हथियार खरीदते रहेंगे तो हमारे देश में उसे ज़्यादा नंबर पर नहीं बना पाएंगे। तीसरे नंबर पर आ जाता है कामोव टू टू सिक्स हेलीकॉप्टर। ये हम डील भी काफ़ी सालों से बातचीत चल रहा था, ये भी तकरीबन एक बिलियन या फिर one point two billion dollar का डील था, अब भी ये Cancell हो रहा है। हालांकि भारत खुद चाहता था कि ये डील एक तरीके से Cancell हो जाए, क्योंकि हम खुद एच एल जो हेलीकॉप्टर बना रहे हैं इस्तेमाल करते, लेकिन अब एक तरीके से America ने भारत जो चाहता था उसे एक तरीके से आप बोल सकते हो वो काम कर दिया, क्योंकि America ने दबाव डालकर ये डील को Cancell कर दिया। क्योंकि जो कामोव टू टू सिक्स हेलीकॉप्टर है इसे तो रशियन कंपनी बनाता है, लेकिन इसका जो इंजन है वो फ्रांस से आता है। मतलब फ्रांस और Russia का एक तरीके से कह सकते हो जॉइंट वेंचर से ये हेलीकॉप्टर बन रहा था। लेकिन अब America इनडायरेक्टली फ्रांस को प्रेशर किया कि आप ये इंजन Russia को सप्लाई मत करो, तो इसी वजह से अगर फ्रांस Russia को इंजन देगा नहीं तो भारत को ये हेलीकॉप्टर मिलना मतलब मुश्किल हो जाएगा और कम टाइम में आप Russia भी उस ये हेलीकॉप्टर का इंजन बना देगा, वो भी टाइम लगता है थोड़ा। इसी वजह से अब ये डील भी Cancell हो गया है। और ये डील Cancell होने के पीछे मैं मैं अगर मेरा ओपिनियन पूछोगे मैं बताऊंगा कि बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ नहीं है, क्योंकि हमारा एच एल अच्छा अच्छा हेलीकॉप्टर बना रहा है और अब ज़रूरत है कि हमारा जो आर्मी एयरफोर्स और नेवी है वो हेलीकॉप्टर को इस्तेमाल करे और मेक इन India को थोड़ा पुश मिलेगा। आखिर में के थर्टी वन जो इंडियन नेवी इस्तेमाल कर रहा था वो भी रशियन ऑरिजिन का हेलीकॉप्टर है। इसे हम एयरबोर्न जो उसमें राडार वगैरह लगे होते थे और ये एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट होता था और एक तरीके से ये एयरफोर्स के लिए आवाकस जो काम प्लेन जो काम कर रहे थे वो हेलीकॉप्टर नेवी के लिए उस टाइप का काम करता था। अब ये डील भी Cancell हो गया, ये भी 0.5 Billion डॉलर का डील होने वाला था। अब दोस्तों प्रेजेंट टाइम में डीआरडीओ खुद अच्छा सेंसर और राडार वगैरह बना रहा है, तो इसी वजह से ये डील को Cancell कर दिया गया। अब भारत खुद अपने देश के अंदर बनाया गया प्रोडक्ट को इसके बदले इस्तेमाल करेगा। अब मैं America के ऊपर आता हूँ। हालांकि America का सिर्फ एक ही प्रोडक्ट अब इस लिस्ट में Cancell हुआ है, हालांकि आगे आने वाला और भी होंगे, उसके ऊपर बात करूँगा, लेकिन अभी सिर्फ मैं पी एट आई के ऊपर ही बात करता हूँ। दोस्तों अब America की बात करते हैं। अगर आप America की और देखोगे तो सिर्फ अब पी एट आई का डील Cancell हुआ है और भारत अब प्रेजेंट टाइम में America के बाद दुनिया का दूसरा बड़ा देश है जो ज़्यादा नंबर पर पी एट आई को इस्तेमाल करता है। अब भी भारत और दस के करीब पी एट आई को इस्तेमाल करना चाहता था, क्योंकि इंडियन ओशन में आप सब जानते हो चीन का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, चीन का सबमरीन भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो एंटी सबमरीन वारफेयर के लिए पी एट आई एक बहुत अच्छा हथियार है। लेकिन अब भारत ये ढाई Billion डॉलर डील को Cancell कर दिया है। हालांकि America की गवर्नमेंट ने भी क्लियरेंस दे दिया था कि वो भारत को तकरीबन दस के करीब पी एट आई ढाई Billion डॉलर में बेचेंगे, लेकिन अब भारत ये डील को Cancell कर दिया है। देखिए अब कुछ हथियार भारत इसलिए Cancell किया है, हाँ ये भी सही बात है। अब पी एट आई में जो अच्छा सेंसर राडार वगैरह लगा है, अब खुद डीआरडीओ उसे आ, मतलब आ, डीआरडीओ खुद अब बना रहा है। तो अब हमें America से ऐसा नहीं है कि हम अपने देश में कोई कम आ, मतलब क्वालिटी के बना रहे हैं और America के पास बहुत अच्छा क्वालिटी का है तो हमें चाहिए। इसके साथ साथ डिप्लोमेसी भी एक तरीके से बड़ा रोल प्ले कर रहा है। और प्रेजेंट टाइम में आप सब जानते हो एस फोर हंड्रेड डील को लेकर America भारत के ऊपर सैंक्शन लगाने की धमकी दे रहा है और ये देखा जा रहा है कि बताया जा रहा है कि भारत ये डील Cancell करके America को मैसेज दे रहा है, अगर काटसा सैंक्शन लगा तो आगे भारत और America का संबंध और ज़्यादा खराब होगा। इसी वजह से अब पी एट ए डील को Cancell किया गया है। अगर Russia वाला एंगल आप ले लो या फिर Russia की अगर बात करें तो Russia भी अब प्रेजेंट टाइम में आ, पाकिस्तान के साथ थोड़ा जाना जाता है, क्योंकि Russia भी चाहता है भारत खुलकर America के साथ ना जाए या फिर America का इग्नेस्ट Russia का साथ ऐसा तो होगा नहीं। भारत एक इंडिपेंडेंट देश है, भारत को अगर America से फ़ायदा है जिस पॉइंट पर, वो उस पॉइंट पर America का साथ देगा और Russia से जिस पॉइंट पर फ़ायदा होगा Russia का साथ देगा। ऐसा नहीं है कि हम America के साथ देकर Russia से दुश्मनी कर ले या फिर Russia के साथ देकर America से दुश्मनी कर ले। इसी वजह से Russia को भी एक तरीके से भारत ने ये इतने सारे डिफेंस डील को Cancell करके पनिश किया है या फिर ये दिखाने की कोशिश की है अगर आप ज़्यादा पाकिस्तान के करीब जाओगे या फिर ज़्यादा चीन के करीब जाओगे तो फिर आगे जाकर India और Russia का संबंध थोड़ा ख़राब हो सकता है। लेकिन ये सारे पॉइंट को अगर हम पीछे छोड़ दें, अगर इतने सारे डिफेंस डील Cancell होता है और ये सारा डिफेंस इक्विपमेंट भारत में बनता है तो ये मेक इन India और हमारे देश के अंदर डिफेंस इंडस्ट्री को डेवलप करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। अब आप समझ गए होंगे कैसे भारत America और Russia के साथ तकरीबन 6 से 7 Billion $ का डिफेंस डील को Cancell किया है। अब आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए भारत सरकार अब जो स्टेप लिया है क्या वो सही है या फिर भारत को ऐसा करना नहीं चाहिए था, या फिर ये जो डिफेंस डील Cancell हुआ है इसमें से कौन सा डिफेंस डील आपको लग रहा है कि नहीं ये ज़रूर होना चाहिए था, क्योंकि ये अगर डील हो जाता हमारा आर्मी एयरफोर्स नेवी को और ज़्यादा मजबूती मिलती। आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सकें। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नया टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।